Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी और दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे फैट्स एंड ऑयल्स के बारे में। दोस्तों पिछली वीडियो में हमने बात करी थी बेंजोइक एसिड के बारे में और यूनिट टू हमारी ख़त्म हो चुकी थी। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं यूनिट थर्ड, ठीक है, जिसका मेन topic है फैट्स एंड ऑयल्स। अब देखिए सिंपली जो फैट और ऑयल्स होते हैं वो क्या होते हैं, हम उनके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। भाई जो फैट और ऑयल होते हैं वो नेचुरल ऑकरिंग कंपाउंड्स होते हैं जो सॉल्युबल होते हैं ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, जैसे ईथर हो गया, क्लोरोफॉर्म हो गया, कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया, बेंजीन हो गया, बहुत सारे होते हैं। और आपके इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में। सिंपल सी बात है, फैट है, ऑयल है तो वाटर में इनसॉल्युबल ही रहेंगे, ठीक है। अब इसमें एक चीज़ है आपका जिसका नाम है फैटी एसिड। देखिए फैटी एसिड क्या होते हैं, अगर मैं फैटी एसिड को क्लियर कट लिखूं तो वो ध्यान से समझिएगा। ये जो फैटी एसिड है ये मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है किसका, फैट और ऑयल का। फैट और ऑयल का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है ये, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ फैट और ऑयल, fat and oils, ठीक। भैया जहां पर फैट और ऑयल होगा उसमें जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है वो क्या होगा आपका, वो क्या होगा आपका फैटी एसिड। ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। अब अगर मैं इससे आगे की बात करूं, हम इसमें पढ़ेंगे कि भैया स्ट्रक्चर क्या होता है इसका। अगर मैं फैट और ऑयल्स के स्ट्रक्चर की बात करूं, ठीक है, स्ट्रक्चर्स ऑफ, स्ट्रक्चर ऑफ फैट और ऑयल, भैया सिंपल सी बात है, इसको दिमाग में बैठा के रखिए, क्योंकि फैटी एसिड के जो स्ट्रक्चर होते हैं वो बहुत बड़े बड़े स्ट्रक्चर होते हैं जिसको हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं। जब भी हम ग्लिसरॉल की रिएक्शन किसी फैटी एसिड के साथ करते हैं तो हमको एक फैट का या एक ऑयल का मॉलिक्यूल मिल जाता है, या एक फैट और एक ऑयल मिल जाता है, ठीक है। अर्थात हम अगर ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल का स्ट्रक्चर क्या होता है भाई, ग्लिसरॉल का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए, C H two O H, C H O H, और बहुत आसान है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सी एच टू ओ एच, ये फैटी एसिड का स्ट्रक्चर होता है। इसकी रिएक्शन अगर हम तीन मोल लेके R C double bond O O H के साथ या आर सी ओ एच के साथ कर लेते हैं, ये जो आर सी ओ ओ एच है ये क्या है आपका फैटी एसिड है, ये क्या है आपका फैटी एसिड है। इसको अगर ऐसे नहीं पसंद आ रहा है आपको, आप तीन बार भी लिख सकते हो इसको, एक ही बात है, ठीक है। तीन बार कैसे लिखेंगे वो लिखने में थोड़ा आसानी होगी, और उल्टा करके लिखें तो और भी मज़ा आ जाएगा। कैसे, ऐसे O H C O और आर, इस तरह से ओ एच सी ओ और आर और फिर से ओ एच सी ओ और आर। एक्चुअल में क्या होता है, यहाँ पे लिख देता हूँ फैटी एसिड का formula R C O O H लिखो या इसको लिखो आर सी ओ ओ एच, एक ही बात है। इसके तीन मोल हमने लिए हैं, ठीक है, इसके हमने तीन मोल लिए हैं। अब जब हम इसकी रिएक्शन करते हैं, अब सिंपल सा इसमें क्या होता है, इसमें एक रिएक्शन होती है जिसमें एच टू ओ रिलीज होता है। इससे क्या रिलीज होता है, एच टू ओ रिलीज होता है। कैसे रिलीज होता है, यहाँ से एच निकल जाएगा, यहाँ से ओ एच निकल जाएगा, ठीक है, वैसे ही यहाँ पर भी एच निकल जाएगा, यहाँ से ओ एच निकल जाएगा और सेम यहाँ पे भी एच निकल जाएगा और यहाँ से ओ एच निकल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, बाकी जितना बचा वो लिख दीजिए आप सिंपल सा, सी एच टू ओ, ये वाला ओ, ये वाला, ठीक है, O C double bond R, ठीक है, फिर वही C H O C double bond O R और C H two O C double bond O और आर। इसका नाम है, ये एक फैट का मॉलिक्यूल है, आप फैट और ऑयल प्लस क्या निकला थ्री एच टू ओ, या तो थ्री एच टू यहाँ लिख दो या यहाँ पे माइनस कर दो, एक ही बात है, ठीक है। इसका नाम हो जाएगा आपका फैटी एसिड और इसका नाम हो जाएगा आपका, इसको अगर आप दूसरे पेन से लिखें तो और आपको क्लियर होगा, इसका नाम हो जाएगा आपका फैटी एसिड, ठीक है, और इसका नाम हो जाएगा ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल। अब ये देखिए, ठीक है, क्या आप सभी को ये बात क्लियर हुई? ये स्ट्रक्चर है फैटी एसिड का, ये सॉरी फैट का, ये क्या है आपका फैट का स्ट्रक्चर है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। एग्जाम में ये आएगा, आता है, और एग्जाम में नहीं भी आए, आप अगर ये बेसिक्स हैं, देखिए फैट और ऑयल आपकी जो तीसरी यूनिट है पूरी तरह से डेडिकेटेड है फैट और ऑयल पे, तो ये उसके बेसिक है, ठीक है। खैर अब हम बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की। देखिए फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में सिंपल सी बात यह है, हम पहला जैसा कि आप सामने पढ़ सकते हैं, oils and fat may be either liquids और नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। यहाँ पर वर्ड आ रहा है non crystalline solid at room temperature. अगर रूम टेम्परेचर पे हम बात करें या तो लिक्विड हो गया, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड होगा, मतलब क्रिस्टल फॉर्म नहीं करेगा, ठीक है। दूसरा है इनसॉल्युबल इन वाटर, ठीक है, इसलिए ये जो है अपर लेयर बना देता है, therefore form the upper layer when mixed with it. भैया सिंपल सी बात है, पानी में तेल डालोगे तो ऊपर ही तैरने लग जाएगा, ठीक है, एक लेयर बना लेगा, ठीक है। तीसरा है आपका ये जो है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्युबल होता है, जैसे डाइथाइल ईथर है, एसीटोन है, बेंजीन है, कार्बन टेट्राक्लोराइड है, ये सब में जो है क्या होता है आपका सॉल्युबल होता है। और लास्ट जो इसका फिजिकल प्रॉपर्टीज है इसकी वो ये है कि भैया अगर आप इसको वाटर में डालोगे, ठीक है, और इसके ऊपर सोप डाल दोगे थोड़ा, या जिलेटिन डाल दोगे, या अदर इमल्सीफायर्स डाल दोगे, तो ये एक इमल्शन फॉर्म कर लेगा। क्या ये बात सबको क्लियर है? ये क्या करेगा, इमल्शन फॉर्म कर देगा। नेक्स्ट है आपका केमिकल रिएक्शंस या केमिकल प्रॉपर्टीज। उसमें सबसे पहले है हाइड्रोलाइसिस। अब हाइड्रोलाइसिस की अगर हम बात करें, अभी हमने जो पढ़ा था ये वाला, इसको जस्ट आप उल्टा कर दीजिए, ये हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। अब देखिए क्या बेहतरीन बात बोली मैंने, इसको जस्ट उल्टा कर दीजिए, मतलब अब देखिए हाइड्रोलाइसिस में क्या होता है, हाइड्रोलाइसिस में ये जो फैट और ऑयल है इसकी रिएक्शन हाइड्रोलाइसिस मतलब वाटर के साथ हो जाएगी और आपको एक ग्लिसरॉल और एक फैटी एसिड मिल जाएगा, एक ग्लिसरॉल और एक फैटी एसिड मिल जाएगा। मतलब आपको क्या करना है, इसी को जो है, ये जो कंपाउंड है आपका, इसी को आपको उल्टा करके लिख देना है, इसको आपको उल्टा करके लिख देना है। बात क्लियर हुई? मैं आपको बता देता हूँ, लिख के बता देता हूँ मैं आपको पूरा कैसे लिखना है। इसको मैं हटा रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका फैट और ऑयल आ जाएगा, फटाफट लिख देता हूँ, प्लस तीन मोल आपके वाटर के आ जाएंगे, क्योंकि क्या क्या हाइड्रोलाइसिस है, ठीक है। और क्या मिलेगा आपको, ग्लिसरॉल, और साथ में मिलेगा फैटी एसिड। क्या बात सबको क्लियर हुई? तो यह है आपका फैट और ऑयल, ठीक है। ये हो जाएगा आपका ग्लिसरॉल और ये हो जाएगा आपका फैटी एसिड। जस्ट जो हमने अभी तक पढ़ा है इस ठीक उसका उल्टा है। क्लियर? बहुत बढ़िया। इसको हम बोलते हैं हाइड्रोलाइसिस, क्योंकि यहाँ पर क्या यूज हो रहा है, वाटर यूज हो रहा है, हाइड्रोलाइसिस, इसलिए इसका नाम है आपका हाइड्रोलाइसिस। नेक्स्ट की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट जो है आपका वो है हाइड्रोजिनेशन। अब देखिए हाइड्रोजिनेशन में क्या होता है आपका, देखिए हाइड्रोजिनेशन में अगर कोई ग्लिसराइल <coughs> ट्राइओलिएट ले लेते हैं या कोई ऑयल ले लेते हैं, सिंपल सी बात यह है, अगर हम ऑयल पे हाइड्रोजन डालेंगे in the presence of nickel और उसको हीट करेंगे तो आपको एक फैट मिलेगा। इसी को हम बोलते हैं हाइड्रोजिनेशन। कैसे? देखिए आपके पास ये एक ऑयल है, इसका स्ट्रक्चर है आपका C S two O C O C H two का whole seven C H double bond C H single bond C H two का होल सेवन सी एच थ्री। क्या है आपको बहुत मुश्किल लग रहा है? ये बहुत आसान है। ये दो चीज़ों को तोड़ के बना है, C H two O C O और आर। ये जो आर है ये ये सब पूरा है, ये क्या है, ये आर है, ठीक है। तो इतना घबराने वाली बात नहीं है इसमें, ठीक है। अब मैंने क्या किया है, इसी को तीन बार लिखा गया है, बस सी एच टू को सी एच कर दिया है और इधर फिर से सी एच टू कर दिया है, ठीक है। ओ सी ओ, फटाफट लिख देता हूँ।
ठीक, ये है आपका ग्लिसराइल ट्राइओलिएट। ये क्या है, एक फैट नहीं है भैया, ये ऑयल है, ठीक है। इसकी रिएक्शन हम कर देते हैं तीन मोल हाइड्रोजन लेके in in the presence of nickel, और हम करेंगे इसको हीट, और हमको क्या मिल जाएगा, C S two O C O, और इसको आप टोटल काउंट करोगे तो ये बनेगा C seventeen H thirty five, ठीक है, इस तरह से। बाकी सेम वही आ जाएगा सी सेवनटीन एच, बात एक ही है, ठीक है, एक फैट है एक ऑयल है। अब देखिए सी सेवनटीन एच थर्टी फाइव, और इसका नाम हो जाएगा आपका ग्लिसराइल ट्राई स्टीरेट, ग्लिसराइल ट्राई स्टीरेट जो कि क्या है, एक फैट है। तो ये है इसका हाइड्रोजिनेशन, ये है इसका हाइड्रोजिनेशन, मतलब हाइड्रोजन ऐड कर दिया हमने। ये आपका प्यारा सा हाइड्रोजन है, ये वाला हाइड्रोजन हमने इसमें ऐड कर दिया है। क्या बात सबको क्लियर हुई? बहुत थोड़ा सा है, हमने ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ा है आज। हमने फैट और ऑयल के बारे में पढ़ा है, फैटी एसिड के बारे में पढ़ा है, उसका स्ट्रक्चर पढ़ा है, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ी हैं, ठीक है। तो ये थी मेरी छोटी सी प्यारी सी वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.